दादी सास गुंगट के चले जा रही हो बाहर ममी जी आज के जमाने में कौन गुंगट करता है बहुत ज्यादा बहस मत करो समझी चुपचाप गुंगट करो ममी जी गुंगट में मुझे कुछ नहीं देखेगा कैसे चलूँगी मैं कितनी परिशानी होगी ओहो बहाने तो देखो महारानी के ठीक है परिशानी होगी तो कोई जरुरत नहीं है बाहर जाने की चुपचाप घर पर बैच जाओ तभी वहां रेवती की सास आ जाती है अरे क्या शोर मचा रखा है सुबसे रेवती देखे ना सासुमा बहु घर से बाहर जा रही है और गुंगट नहीं कर रही है तो क्या हो गया गुंगट नहीं कर रही है तो और वैसे भी रेवती अब जमाना बदल गया है और जमाने के साथ हमें भी बदल जाना चाहिए जमाना बदल जाने से परमपराएं थोड़ी ना बदल जाती हैं सासुमा मैं जब आई थी मैं भी तो हर वक्त गुंगट में रहती थी न हाँ वो तो मैं भी रहती थी अपनी सास के आगे गुंगट में तुम तो बस कहीं बाहर जाते हुए गुंगट करती थी मैं तो खाना बनाते हुए भी गुंगट में ही रहती थी पता है कितनी तकलिफ होती थी पर सासुमा पर वर कुछ नहीं नीदी बहू तुम जाओ ये गुंगट करने की जरूरत नहीं है धन्यवाद दादी सासुमा एक दिन नीदी, गगन और उसके पताजी ताश साथ में खेल रहे होते हैं तभी वहाँ रेवती आ जाती है ये क्या आप सब को शरम लिहाज है कि नहीं आप तो नीदी के ससुर है और उसके साथ ताश खेल रहे हैं और तुम निधी, तुम्हें कोई शरम लिहाज है ही नहीं? तुम क्या बच्ची हो कि तुम्हें ये भी समझाना पड़ेगा? मुझे माफ कर दीजी, मामी जी. चलो जाओ अपने कमरे में. एक मिनेट, कोई कहीं नहीं जाएगा बहू. पर सासु मा, ये कोई अच्छी बात तो नहीं है न? क्यों? क्या खराबी है? अगर पूरा परिवार मिलकर हसी ठिठॉली करता है, तो मैं तो कहती हूँ के तुम भी आजाओ और खेलो हमारे साथ. नहीं, मुझे नहीं आना. रेवती वहां से नाराज होकर चली जाती है. वो मन में सोचती है. ये सासु मा तो मुझे सास बनने ही नहीं देगी. ऐसे तो निधी मेरी इज़त कभी नहीं करेगी. रेवती अपनी सास के पास जाती है सासुमा आप तो मुझे सास बनने ही नहीं दे रही है आपको ही अगर सारे फैसले लेने हैं तो बहु तो मेरी इज़त कभी नहीं करेगी दादी सास बड़ी ही शांती से मुस्कुरा कर जवाब देती है ठीक है बहु तू आज से सास बन जा अपनी बहु की मैं कुछ नहीं कहूंगी आज से ठीक है रेवती ये सुनकर खुशो जाती है और निधी के पास जाती है सुना बहु आज से तुम्हें नौकरी पर जाने की कोई जरुरत नहीं है पर ममे जी दादी सास ने तो कहा था कि तुम्हारी सास मैं हूँ बहू तो तुम वो मानो जो मैं कह रही हूँ समझी कोई जरुरत नहीं है कल से काम पर जाने की रेवती वहाँ से चली जाती है और निदी ये सुनकर दुखी हो जाती है दादी सास ये सब देख रही होती है और उन्हें एक तरकीब सुचती है रेवती बहु कहां जा रही हो सासुमा वो महिला अध्यक्षा के मिटिंग में जा रही हूँ कोई जरूरत नहीं है जाने की पर क्यों सासुमा मैं तो महिला अध्यक्षा की सदस्या हूँ और मेरा जाना बहुत जरूरी है हाँ, पर मैं तुम्हारी सास हूँ और मैंने कह दिया ना के कही नहीं जाओगी तुम नाम हटवालों महिला अध्यक्षा से अपना ये सासु मा को क्या हो गया है आज तक इनोंने मुझसे कभी इस तरह से बात नहीं की दादी सास महा से चली जाती है और रेवती भी उदास होकर अपने कमरे में चली जाती है शाम को रेवती और निदी खाना पका रही होती है तभी क्या बन रहा है आज खाने में सासु मा आज हम दाल चावल बना रहे हैं बस दाल चावल आज दाल चावल नहीं पकेंगे आज तुम घिया के कौफते और साथ में भिंडी की सबजी और गरम गरम रोटी बनाओ अरे लेकिन सासुमा दाल तो मैंने चड़ा दी है तो दाल वापस उतारी भी तो जा सकती है ना बहू हमारे यहां किसी चीज की कमी है क्या जो सिर्फ दाल चावल बन रहे है तुम भी ना रहोती कामचोर हो गई ही हो बिलकुल सासुमा आपने मुझे कामचोर बोला रेवती के आँख में आसु आ जाते हैं हाँ बोला कामचोर तो इसमें जूट क्या बोला लो अब आसु बहा कर पती से शिकायत करेंगी महारानी रेवती रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है सुनिये जी आप सासुमा से बात कीजिए पता नहीं उन्हें क्या हो गया है मेरी बहु के सामने मेरी आज उन्होंने इतनी बेईज़ती की है क्या बताओ तभी वहाँ दादी सासा जाती है और मुस्कुरा कर फिर नाटक करने लग जाती है लो और सुनो देखा सच कहा था ना मैंने कि मेरे बेटे से शिकायत करने जाएगी ए भगवान मेरी तो किसमती खराब है ये दिन भी देखना पड़ेगा मैंने तो सौचा ही नहीं था तभी रेवटी कमरे से बहर आ जाती है सासुमा आपको क्या हो गया है आप ऐसे क्यों बरताओ कर रही है मेरे साथ क्यों, मुझे क्या होगा हुआ तो तुझे है बहुरानी जो मेरी शिकायत कर रही थी मेरे बेटे से एसी उमीद ना थी तुझ से हाँ सासु मा मैं शिकायत नहीं कर रही थी पर आप ऐसे बरताओ कर रही है तो अरे तेरी ही बातों पर अमल कर रही हूं बहू मेरी बातों पर? मैंने क्या कहा था आपको? क्यों? तू बोली नहीं थी कि मुझे अपनी बहू की सास बनना है और उसके लिए हर फैसला लेना है तो मैंने सोचा मैं भी अपनी बहू की सास बन जाओं और उसके लिए फैसले लेना शुरू कर दूँ रेवती को अपनी बात याद आती है और उसे अपनी गलती का एहसास होता है अपनी आजादी सबको प्यारी होती है बहू मैंने कभी तेरे साथ कोई ऐसा बरताम नहीं किया जिससे तुझे कोई दुख हो पर तु सास बन कर अपनी बहू पर हुकुम चलाना चाती है और खुद तेरे साथ वैसा सुलुक हुआ तो रोने लगी आप ठीक कह रही है सासुमा मुझसे गलती हो गए मैं अपनी बहू को बेटी बना कर रखूंगी जैसे आपने मुझे बेटी बना कर रखा है